Hey guys, this is Preeti. आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं PCS Answer Key का पार्ट टू। इसके पहले हम लोगों ने पार्ट वन डिस्कस किया था, जिसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। उसमें एक से लेकर के पचास तक के क्वेश्चन सही किए गए हैं। इसके बाद इसके अगर हम लोग पीडीएफ की बात करेंगे, उसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं टॉपिक को। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है हमारा कि कौन सी ग्रंथि अंतःस्रावी एवं बहिःस्रावी दोनों ग्रंथियों का प्रकार है? तो सही आंसर क्या होगा हमारा? ऑप्शन नंबर सी होगा हमारा सही आंसर। दूसरा हमारा किस पदार्थ में कैल्शियम विद्यमान है? तो जिप्सम में कैल्शियम विद्यमान होता है। इसके बाद है कि इनमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो silver bromide, option number A होगा हमारा सही आंसर। सिल्वर ब्रोमाइड सही सुमेलित नहीं है। फिर हमारा तुलसी के पौधे का औषधि महत्व निम्नांकित की उपस्थिति के कारण होता है। इसमें फिनॉल एवं फ्लेवोनाइड के कारण तुलसी के पौधे में औषधीय गुण पाए जाते हैं। तो सही आंसर क्या होगा हमारा? Option number C. फिर इकोसिस्टम के संबंध में कौन सा कथन इसमें से सत्य है? इकोसिस्टम की बात कर रहा है तो यहाँ पे प्राथमिक उपभोक्ता उत्पादक पर न्यूनतम रूप से आश्रित है, गलत है। प्राथमिक उपभोक्ता उत्पादकों की संख्या से अधिक होते हैं, गलत है। तीसरा हो जाएगा हमारा सही कि उत्पादक प्राथमिक उपभोक्ता से अधिक है। ठीक, नेक्स्ट है हमारा कि सुपोषण के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यह जल निकाय के पोषक तत्व संवर्धन की घटना है, बिल्कुल सही है। दूसरा हमारा जल में घुलित ऑक्सीजन को कम करता है, तो हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 57 की कि मानव गतिविधियों से परिवर्तित पर्यावरण क्या कहलाता है? इसको कहते हैं एंथ्रोपोजेनिक पर्यावरण कहते हैं, मानव गतिविधियों से परिवर्तित पर्यावरण को। फिर हमारा इनमें से कौन सा कथन सत्य नहीं है? भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाति विविधता में वृद्धि होती है, तो पहला ही ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा, इसमें से यही सत्य नहीं है। फिर हमारा क्वेश्चन नंबर 59, कौन सा वायु प्रदूषण के जैविक सूचक का प्रसिद्ध उदाहरण है? तो इसमें प्रसिद्ध उदाहरण कौन सा है? लाइकेन्स है प्रसिद्ध उदाहरण। अगला हमारा निम्नलिखित में से कौन सी घटना सही सुमेलित नहीं है? इनमें से कौन सी घटना सही सुमेलित नहीं है? तो पास्तुरीकरण चाय, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा हमारा सही आंसर। फिर हमारा शाकनाशक का उदाहरण इनमें से कौन सा है? तो सोडियम क्लोरेट है शाकनाशक का सही उदाहरण। फिर हमारा कि गैस जो धान के खेत से उत्सर्जित होती कौन सी है? मीथेन है, और यही भूमि के तापमान में वृद्धि करती है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा हमारा सही आंसर। आईएसए का मुख्यालय कहाँ है? आईएसए का मुख्यालय है गुरुग्राम में, याद रखिएगा। फिर हमारा कि सौ प्रतिशत सौर ऊर्जा पर चलने वाला भारतवर्ष का पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? दीव है हमारा सही आंसर। क्वेश्चन नंबर 65 है हमारा कि कथन कारक कौन सा सही है? मानव विकास सूचकांक एवं सतत विकास लक्ष्यों पर आधारित भारतीय राज्यों की वरीयता में धनात्मक संबंध है। ठीक, उसके बाद कारण हमारा एसडीजी लक्ष्यों के आधारभूत आयाम शिक्षा एवं स्वास्थ्य से घनिष्ठता के साथ अंतर संबंधित है, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सही है। देखिए एक एक क्वेश्चन का आपको विद ऑप्शन आपको पढ़ाया जाएगा। अभी पहले आप अपने कितने क्वेश्चन आपने सही किए हैं इसको आप लोग मैच करा लीजिए। फिर हमारा बहुआयामी निर्धनता सूच निर्धनता सूचकांक में क्या क्या सम्मिलित होता है? तो यहाँ पे क्या है हमारा स्वास्थ्य होता है, शिक्षा होता है, जीवन स्तर, ये तीनों चीजें निर्धनता सूचकांक में सम्मिलित की जाती हैं। तो सही आंसर क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा हमारा सही आंसर। फिर हमारा निम्नलिखित घटनाओं को उनके प्रारंभ के कालानुक्रम में व्यवस्थित करें। तो देखते हैं कौन सा सही आंसर होता है हमारा। वन्य जीव संरक्षण नियम, जैव विविधता अधिनियम, उसके बाद है प्रोजेक्ट टाइगर। तो सबसे पहले आया था वन्य जीव संरक्षण नियम, फिर आया था प्रोजेक्ट टाइगर, फिर है जैव नहीं, फिर है प्रोजेक्ट हाथी, और उसके बाद क्या है जैव विविधता। तो हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा इसमें? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा हमारा सही आंसर। क्वेश्चन नंबर 68 है हमारा, नागरिक पंजीकरण प्रणाली के अंतर्गत कितने दिनों के भीतर जन्म तथा मृत्यु की घटना को भारत में रजिस्ट्रेशन कराना अनिवार्य है? तो यहाँ पे 21 दिन के भीतर इसको रजिस्ट्रेशन कराना अनिवार्य होता है। 69 में थोड़ा सा डाउट है कि राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण सम्मिलित नहीं करता है क्या? तो उच्च रक्तचाप, इसको आप लोग देख लीजिएगा, इसमें स्टार है, ठीक है। अगला है हमारा कि पर्यावरणीय कुजेनेट्स वक्र पर्यावरणीय क्षति एवं प्रति व्यक्ति जीडीपी के मध्य संबंध दर्शाता है। इस पर्यावरणीय कुजनेट्स वक्र का आकार किस प्रकार का होता है? तो यहाँ पे उल्टा यू आकार का होता है इसका वक्र। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा सही आंसर। कथन कारक है हमारा सतत विकास मानव समाज के कल्याण में महत्वपूर्ण है। उसके बाद है सतत विकास से अभिप्राय है ऐसे विकास से जो भावी पीढ़ियों की जरूरतों को पूरी करने की योग्यता को प्रभावित किए बिना वर्तमान समय की आवश्यकता पूरी करे। तो यहाँ पे कथन ए तो हमारा सही है लेकिन आर गलत है। फिर है हमारा कि निम्नलिखित में से किस प्रत्यक्ष लाभ योजना को Guinness book of world record द्वारा विश्व की सबसे बड़ी प्रत्यक्ष लाभ योजना बताया गया है? तो सही आंसर क्या होगा हमारा? पहल होगा हमारा सही आंसर। अगला है हमारा राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम, इसके संदर्भ में कौन सा कथन सही है? या 75 परसेंट ग्रामीण और 50 प्रतिशत शहरी जनसंख्या को आच्छादित करेगी। दूसरा हमारा महिलाओं, ये तो गलत है हमारा, महिलाओं और बच्चों को पोषण संबंधी सहायता पर विशेष ध्यान देना होगा, सही है। तीसरा हमारा 18 वर्ष से अधिक की सबसे बड़ी महिला परिवार की मुखिया होगी, ठीक है। तो हमारा दो और तीन सही है, तो सही आंसर क्या होगा हमारा? ऑप्शन नंबर बी। अगला हमारा भारत में पट्टीदारी सुधार के उपायों के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो इसमें हो जाएगा लगान का विनियमन सही है, अवधि की सुरक्षा सही है, पट्टेदारी पर स्वामित्व की घोषणा सही है। हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number D.
फिर हमारा भारत में सार्वजनिक क्षेत्र के कार्यों के संदर्भ में कौन सा कथन इसमें से सही है? तो यहाँ पे हमारा हो जाएगा कौन सा कथन सही होगा? सार्वजनिक उपयोगिता संसाधन प्रदान करना सही बात है। दूसरा हमारा सामाजिक और आर्थिक ऊपरी पूंजी का निर्माण, ये भी सही है। संतुलित क्षेत्रीय और क्षेत्र की विकास सुनिश्चित करना, ये भी सही है। समतावादी लक्ष्यों को आगे बढ़ाना, तो हमारा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही आंसर। ठीक, क्वेश्चन नंबर 76, स्वेज नहर में उत्तर से दक्षिण दिशा की ओर पड़ने वाले झीलों का सही क्रम क्या है? तो इसको देखते हैं, lake Manzala, lake Timsah, greater great bitter lake और लिटिल बिटर लेक। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर डी है इसमें हमारा सही आंसर। अगला क्वेश्चन हमारा टेलीग्राफिक पठार का पठार हिस्सा है। तो टेलीग्राफिक पठार किसका हिस्सा है? तो उत्तर अटलांटिक कटक का हिस्सा है। अगले क्वेश्चन में थोड़ा सा डाउट है तो इसको आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर 79 की निम्नलिखित में से कौन सा एक नगर साइबेरिया पारीय रेल मार्ग पर अवस्थित नहीं है? तो यहाँ पे हमारा सोची सही आंसर क्या होगा हमारा? ऑप्शन नंबर सी डी है। उसके बाद 80 है हमारा कौन सी हवा किस देश में बहती है? तो देखते हैं यहाँ पे इसमें कौन सा सही सुमेलित नहीं है ये पूछा है। तो सांता आना कैलिफोर्निया सही है, हबूब सूडान सही है, यामो जापान ये भी सही है, मिस्ट्रल हमारा ऑस्ट्रेलिया में नहीं बहता है। तो हमारा सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। कोयला क्षेत्र और उनकी अवस्थिति का मिलान करना है। तो देखते हैं इसमें हमारा सही आंसर क्या होता है, ठीक है। तो पहला हमारा तालचिर, तालचिर कहाँ पे है? ये दामोदर घाटी में सही है। कर्णपुरा ये है गोदावरी घाटी में। फिर हमारा यहाँ पे सिंगरौली है सोन घाटी में और सिंगरेनी कहाँ पे है? महानदी घाटी। तो हमारा सही आंसर क्या होगा? Option number D. Question number 82 है हमारा, कौन सी एक चोटी भारत में अवस्थित नहीं है? तो गुरला मानधाता चोटी भारत में अवस्थित नहीं है। अगला हमारा कि भारत के उत्तर पश्चिमी मैदान में पश्चिमी विक्षोभ से जाड़े में होने वाली वर्षा की मात्रा क्रमशः कम होती जाती है। तो कहाँ, कैसे, किस सेगमेंट में कम होती है? पश्चिम से पूर्व की ओर कम होती जाती है। फिर हमारा किस नदी के ऊपरी मार्ग में मीठा जल का परंतु निचले भाग में खारे जल का प्रवाह मिलता है? तो ये हो जाएगा हमारा लूनी नदी, ठीक। अगला हमारा कि मोरी बंद डेल्टा निम्नलिखित में से किस डेल्टा का एक उपभाग है? तो ये है हमारा बंगाल डेल्टा का एक उप विभाग है। अगला क्वेश्चन फिर हमारा कथन कारक से है कि उत्तर प्रदेश में गन्ना तथा चीनी का उत्पादन महाराष्ट्र अधिक है परंतु उत्पादकता कम है। उसके बाद कथन तो हमारा ये सही है। कारण देख लेते हैं, महाराष्ट्र में अधिकांश चीनी मिलें सहकारी क्षेत्र में स्थापित की गई हैं। तो कथन और कारण दोनों सही है और ये इसकी सही व्याख्या भी करता है। अगले क्वेश्चन में डाउट है, नहीं, अगला क्वेश्चन है हमारा कि कौन सा सही सुमेलित है। तो देखते हैं इसको, सुमेलित नहीं है तो दाम ताम्र की मुद्रा सही है, देसाई राजस्व अधिकारी, तो ये हो जाएगा हमारा सही answer option number B. Question number 88 में डाउट है, इसको आप लोग देख लीजिएगा, जो भी सही आंसर हो कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं। अगला हमारा निम्नलिखित राजाओं में से किसने अकबर से पूर्व तानसेन को संरक्षण दिया था? तो अकबर से पूर्व तानसेन को संरक्षण किसने दिया था? भाटा का राजा रामचंद्र सिंह ने इसने संरक्षण दिया था। फिर राजवंश और उनकी राजधानी, इनमें से सही उत्तर कौन सा है, इसको चुनना है। तो देखते हैं, यहाँ पे पल्लव की बात किया जा रहा है तो पल्लव ये कांची है इसकी राजधानी। उसके बाद बी है हमारा पांड की मदुरा है, यादव की देवगिरी और काकती की वारंगल है। तो सही आंसर क्या होगा हमारा? Option number B. Question number 91 है हमारा, कालानुक्रम में इसको भी व्यवस्थित करना है। तो देखते हैं 91 में कौन सा हमारा सही होता है। सबसे पहले इसमें तो सबसे पहले जान लीजिए हमारा ऑप्शन नंबर बी सही, अटाला मस्जिद ये नंबर वन पे है। उसके बाद है हमारा शेर शाह सूरी का मकबरा, फिर है हमारा हुमायूं का मकबरा और लास्ट में है रबिया दौरानी का मकबरा। ठीक है, तो ये स्मारकों के कालानुक्रम में व्यवस्थित हो गया, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा हमारा सही आंसर। अगला क्वेश्चन है हमारा मनसबदारी व्यवस्था से है, इसमें कौन सा कथन सही है? मनसबदारी व्यवस्था राज्य के कुलीन वर्ग से संबंधित है, सही है। फिर मनसबदारी का पद पैतृक था, तो हमारा सही आंसर क्या होगा? हमारा एक और दो दोनों सही है। अगला हमारा संधि और इसमें मिलान करना हमको कि कौन सी संधि कब हुई थी। तो देखते हैं इलाहाबाद की संधि कब हुई थी? सत्रह सौ पैंसठ में हुई थी। उसके बाद है हमारा मंगलौर की संधि, ठीक है, इलाहाबाद की संधि हो गई सत्रह सौ पैंसठ। मंगलौर की संधि कब हो गई हुई थी? सत्रह सौ चौरासी में। सालाबाई की संधि कब हुई थी? 1769 में। और मद्रास की संधि हुई थी 1782 में। तो हमारा सही आंसर क्या होगा? Option number one. अगला है घटनाओं का सही कालानुक्रम चुनिए। तो घटनाओं, इन घटनाओं का सही कालानुक्रम क्या होगा? देखते हैं इसमें पूना पैक्ट सबसे पहले इसमें से क्या हुआ था? सबसे पहले हुआ था हमारा 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन, फिर हमारा गांधी इरविन समझौता, उसके बाद क्या है हमारा, उसके बाद है हमारा यहाँ पे हो जाएगा पूना पैक्ट हो जाएगा, ठीक है, और फिर हो जाएगा क्रिप्स मिशन। तो हमारा सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही आंसर। अगला हमारा कि असैनिक प्रशासन 1905 के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? लॉर्ड कर्जन ने प्रांतीय सीमाओं को पुनर्गठित करने का निर्णय लिया, सही है। पूर्वी बंगाल और आसाम नामक एक नया प्रांत बनाया गया, ये भी सही है। तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, ए और दो दोनों सही है। फिर हमारा मुस्लिम लीग एवं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बीच राजनीतिक गतिरोध को दूर करने के लिए सीआर फॉर्मूला किसने बनाया था? तो चितरंजन दास ने बनाया था सीआर फॉर्मूला। फिर हमारा the rise and growth of economic nationalism in India के लेखक कौन है? इसके लेखक कौन है? विपिन चंद्र हैं इसके लेखक। अगला हमारा भारत के संविधान के किसमें पर्यावरण संरक्षण एवं संवर्धन तथा वन एवं वन्य जीवन की रक्षा के प्रावधान पाए गए हैं? तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा? केवल राज्य के नीति निदेशक तथ्यों में। अगला हमारा पंचायतों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो देखते हैं पंचायती राज व्यवस्था के संदर्भ में यहाँ पे बात किया जा रहा है पचास प्रतिशत सीटें, तो पहले ही गलत है, पचास प्रतिशत सीटें अनुसूचित जाति और महिलाओं के आरक्षित होगा, पहला हमारा गलत है। दूसरा हमारा ग्राम सभा एक निकाय जिसमें गांव के रहने वाले सभी लोग रहते हैं, सही है। तीसरा हमारा मध्यवर्ती स्तर पर एक पंचायत होगा, ये भी सही है। तो सही आंसर क्या होगा हमारा? Option number B. नेक्स्ट है हमारा मजदूर किसान शक्ति संगठन नामक सामाजिक आंदोलन भारत में किससे संबंधित है? तो ये आरटीआई अधिनियम से संबंधित है। बाकी के जो हमारे रिमेनिंग फिफ्टी क्वेश्चन है एक सौ एक से एक सौ पचास तक का, उसको आपको नेक्स्ट पार्ट में दिया जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको उसका भी लिंक दे दिया जाएगा। तो अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करना ना भूलें। डेली अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। Thank you friends, thank you so much.